Hello friends, Get My University team की तरफ से मैं हूं आशीष, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल पे। दोस्तों, अगर आपका स्कोर 300 से 350, 400 के बीच में फॉल कर रहा है और पैंसठ से 70 लाख रुपए का बजट होते हुए भी आपको अब तक ऑप्शन नहीं मिल पाया है, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। वो मौका आपको मिल रहा है आंध्र प्रदेश की Counseling Process में। आंध्र प्रदेश की राउंड वन की Counseling Process को स्टार्ट कर दिया गया है। यहाँ की बी कैटेगरी और सी कैटेगरी सीट्स के ऊपर में अलॉटमेंट किया जाएगा। बी कैटेगरी सीट्स उसे कहा जाता है जिसे Management Quota भी कह सकते हैं आप, जिन पे नॉन डोमिसाइल बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इन सीट्स के ऊपर में जो बजट ओवरऑल होता है वो पैंसठ से 70 लाख रुपए के बीच में फॉल करता है। टू बी वेरी प्रिसाइज मैं आपको बोलूँ तो 67 से 70 लाख रुपीस का अगर बजट है तो ये आपके लिए बहुत अच्छा डेस्टिनेशन होगा। यहाँ के कॉलेजेस के बारे में अगर बताऊँ तो एकेडमिक स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है। आपको किसी भी कॉलेज में एजुकेशन को लेकर के किसी तरह का कोई गैप नज़र नहीं आएगा। ओवरऑल बहुत अच्छा ऑप्शंस है। अगर आप साउदर्न स्टेट में कंफर्टेबल हैं तो आपको ज़रूर यहाँ पे ऑप्शंस को एक्सप्लोर करना चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे कौन-कौन से कॉलेजेस हैं, काउंसलिंग का क्या प्रोसेस होता है, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जिसको आपको ध्यान में रखना चाहिए। यहाँ के Top 5 मेडिकल कॉलेज के बारे में बताऊंगा, उनकी सारी स्टैटिस्टिकल जो डेटा है वो आपके साथ में शेयर करूंगा। आपको बताऊंगा कि क्या एक्सपेक्टेड हो सकता है यहाँ का कट ऑफ। इन सब चीज़ों को आइए इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं। हमारे इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप काउंसलिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरीके से समझ करके अटेंड करें। हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा। तो आइए देखते हैं आंध्र प्रदेश की Counseling Process और एलिजिबिलिटी क्या है। तो मैं आपको बता दूं कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट, जैसे कि Website जहाँ पे आप जाकर के अपने फॉर्म को रजिस्टर करेंगे वो है U G M Q dot N T R U H S admissions dot com. Date जो है फिफ्थ मार्च से ये स्टार्ट हो रहा है, यानी कि आज से इलेवेंथ मार्च को ये क्लोज होगा। फॉर्म फिलिंग सिर्फ राउंड वन में अलाउ किया जाएगा, यानी कि अगर आप आज मिस कर जाते हैं तो आप अगले राउंड में यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। मोड रहेगा online mode, round one round two mop up तक। स्ट्रे वैकेंसी अगर कंडक्ट कराई जाएगी तो वो ऑफलाइन मोड पे किया जाएगा। चॉइस फिलिंग हर राउंड में ओपन किया जाएगा। टाइप ऑफ सीट जो है यहाँ पे वो है B category and C category. B category Management Quota seats हैं, C category NRI quota seat है। एलिजिबिलिटी कंडीशन ये है कि जो अदर स्टेट के बच्चे हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं बी कैटेगरी सीट्स के ऊपर में। एप्लीकेशन कॉस्ट है 10,620 का। सिक्योरिटी डिपॉजिट किसी तरह का किसी भी राउंड में एप्लीकेबल नहीं है। स्पेशल कंडीशन वो ये है कि बैंक गारंटी यहाँ पे एप्लीकेबल है, वो 1 ईयर की। अब ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आंध्र प्रदेश की काउंसलिंग को लेकर के। सबसे पहला पॉइंट ये है कि आप किस कंडीशन में काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। जैसे आपको राउंड टू पे रिप-, सीट मिली है, अगर आप रिपोर्ट नहीं करते हैं तो आप काउंसलिंग में बाहर हो जाते हैं, आप मॉपअप राउंड में फिर से रीअपियर नहीं हो सकते हैं।
अगर आप राउंड वन में रिपोर्ट नहीं करते हैं तो क्या होगा? अगर आप राउंड वन में रिपोर्ट नहीं करते हैं तो ऐसे केस में आप राउंड टू में आप एलिजिबल होंगे, बट आप सेम कॉलेज को ऑप्ट नहीं कर सकते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आपको Apollo medical college Chittoor round one में अलॉट हो रहा है और आप उस कॉलेज को रिपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो राउंड टू में आप अपोलो मेडिकल कॉलेज चित्तूर को चॉइस फिलिंग में नहीं डाल पाएंगे। आप इसके अलावा बाकी के सारे कॉलेजेस को आप डाल सकते हैं। अगर आप किसी और भी Counseling Process को साथ ही साथ आप अटेंड कर रहे हैं और आपके मन में ये कन्फ्यूज़न है कि अगर आप यहाँ पे चॉइस फिलिंग अगर करते हैं कोई सीट आपको डेफिनेटली अलॉट हो जाएगी अगर आपका स्कोर बहुत अच्छा है, तो ऐसे कंडीशंस में आप काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि आप अगर किसी और स्टेट में लग रहा है कि आपकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है और चूंकि यहाँ पे राउंड टू में कट ऑफ ड्रॉप करेंगी, तो ऐसे केस में अगर आप चॉइस फिलिंग स्किप करते हैं राउंड वन में तो उस कंडीशन में भी आप काउंसलिंग में बने रहेंगे आगे के राउंड में। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है 138 for non Andhra students. Bank guarantee mandatory है वन ईयर की। जो फीस स्ट्रक्चर है 12 लाख रुपीस, इस अमाउंट को आपको अपने बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट के रूप में या फिर कोई भी कोलेट्रल आपको बैंक को अवेलेबल कराना होगा, जिसके बेसिस पे बैंक कॉलेज को बैंक गारंटी इशू करेगी। और यह क्या होता है वो समझिए। बैंक गारंटी एक ऐसा डॉक्यूमेंट है, एक एग्रीमेंट है जहां पे बैंक आपके बिहाफ में कॉलेज को एक गारंटी एश्योर कर रहा है कि अगर आप कल को डिसकंटिन्यू करते हैं कॉलेज तो वैसे केस में बैंक 12 लाख रुपीस का पेमेंट बिना आपसे परमिशन लिए कॉलेज को वो कर देंगी और आपका जो भी कोलेट्रल उनके पास है वो उसे वो लिक्विडेट करके टेक ओवर कर लेंगे। सीट और फी का टेन्योर क्या है? कैटेगरी की जो सीट्स हैं उनके लिए 921 सीट्स अवेलेबल हैं, 4.5 इयर्स का टेन्योर है। सेफ स्कोर मैं मानता हूँ 360 से 370 के बीच में। अगर आप काउंसलिंग में लेट राउंड तक अगर आप बने रहेंगे तो उस केस में और भी कम स्कोर पे ऑप्शंस मिलने के काफ़ी चांसेस हैं। अब ये लिस्ट ऑफ कॉलेजेस हैं और इनकी स्टैब्लिशमेंट ईयर, साथ ही में बी कैटेगरी में कितनी सीट्स हैं, फीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर में बता दूं कि सारे कॉलेजेस में यूनिफॉर्म है, 12 लाख रुपए का फीस स्ट्रक्चर फिक्स किया गया है और ये हर कॉलेज में एग्जैक्टली यही है। जो वेरिएबल कंपोनेंट है वो है हॉस्टल और मिसलेनियस चार्जेस, जो कॉलेज टू कॉलेज वेरी करेगा। ऑन एन एवरेज मैं आपको बता दूं कि आप अगर 12 लैक्स के ऊपर में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का हॉस्टल एक्सपेंस हायर साइड पे और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मिसलेनियस एक्सपेंस हायर साइड पे, यानी कि 3 लाख रुपीज़ ऑल टुगेदर अगर आप 12 लैक्स के ऊपर में रखते हैं तो 15 लाख रुपीज़ आपका ओवरऑल कॉस्ट आता है, जिसके बेसिस पे 67.5 लाख रुपीज़ का आपका टोटल कॉस्ट आपके कोर्स के कंप्लीशन को लगेगा। तो इस बजट में अगर आप हैं कंफर्टेबल तो आप ज़रूर यहाँ पे अप्लाई करें। एनआरआई मेडिकल कॉलेज गुंटूर में ये लोकेटेड है, 2003 में स्टैब्लिश किया गया था, 70 सीट्स हैं यहाँ पे बी कैटेगरी में। नारायण मेडिकल कॉलेज नेल्लोर में है ये, 2000 में स्टैब्लिश किया गया था, 87 सीट्स हैं यहाँ पे। आश्रम मेडिकल कॉलेज एल्लूरू में है, 52 सीट्स हैं यहाँ पे।
Doctor P Siddhartha institute of medical science Chinotpalli में है, 2002 में स्टैब्लिश किया गया था ये कॉलेज, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। PS institute of medical science जो कि कुप्पम में है, 2001 में स्टैब्लिश किया गया था, 52 सीट्स हैं। अपोलो चित्तूर को भी रिकॉग्निशन मिल गई है, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। जीएसएल मेडिकल कॉलेज राजमुंद्री में 70 सीट्स हैं, 2002 में स्टैब्लिश किया गया था। कातूरी मेडिकल कॉलेज गुंटूर जो कि विजयवाड़ा के पास में है, यहाँ पे ये कॉलेज 2002 में स्टैब्लिश किया गया था, 52 सीट्स हैं। तो हर कॉलेज यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे कॉलेजेस रिकॉग्नाइज्ड हैं और ऑलमोस्ट अपोलो चित्तूर को छोड़ करके बाकी के जितने कॉलेजेस हैं सब ओल्ड इस्टेब्लिशमेंट हैं जो कम से कम 17-18 साल या 20 साल पुराना हो चुका है। शांतिराम मेडिकल कॉलेज नंदयाल में है ये लोकेटेड, 2005 में स्टैब्लिश किया गया था, 35 सीट्स हैं यहाँ पे। Konaseema institute of medical science Amalapuram में है, 2005 में स्टैब्लिश किया गया था, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। एनआरआई मेडिकल कॉलेज जो कि गुंटूर है, उनका सेकंड कैंपस विशाखापट्टनम में स्टैब्लिश किया गया था 2012 में, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। Maharaja institute of medical science जो कि विजयनगरम में है, 2002 में स्टैब्लिश किया गया था, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। Great eastern medical college Srikakulam में आपके लिए 52 सीट्स हैं, 2010 में स्टैब्लिश किया गया था ये college. GVP institute of health care and medical technology Visakhapatnam में ये कॉलेज है, 2016 स्टैब्लिश्ड है, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। विश्व भारती मेडिकल कॉलेज जो कि कर्नूल में है, 2014 स्टैब्लिश्ड है, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। निमरा एंड फातिमा ये दोनों माइनॉरिटी कॉलेजेस हैं जहाँ पे जो बच्चे मुस्लिम माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पे सीट मिलेगी। अगर ये सीट इनके बाद में वैकेंट रह जाती है तो जनरल बच्चों को भी यहाँ पे सीट एलोकेट की जाएगी। तो 2016 में इस्टेब्लिश हुआ था निमरा, 52 सीट्स हैं यहाँ पे। फातिमा में 35 सीट्स हैं, 2010 में इस्टेब्लिश किया गया था। अब ये आंध्र प्रदेश के Top 5 मेडिकल कॉलेजेस हैं, हालांकि इसके बाद में भी जो कॉलेजेस हैं वो बहुत अच्छे हैं, बट ये यहाँ के चुनिंदा अच्छे कॉलेजेस में से एक हैं, जिनमें सबसे पहला नाम आता है एनआरआई मेडिकल कॉलेज गुंटूर का। यहाँ पे 111 पीजी की सीट्स हैं, डीएमएमसीएच यानी कि सुपर स्पेशलिटी प्रोग्राम भी यहाँ पे 15 सीट्स हैं यहाँ पे, 1050 बेड की हॉस्पिटल है, ओपीडी का एवरेज जो फुटफॉल है 1470 का, फैकल्टी 309 है, 88% का पासिंग परसेंटेज है। 480 से 490 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मे बी राउंड वन में नहीं तो बट राउंड टू में कट ऑफ ड्रॉप करेगा, तो इस स्कोर पे आपको कॉलेज ये अलॉट हो सकता है। नारायण मेडिकल कॉलेज नेल्लोर जो कि काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है, थोड़ा पेशेंट फ्लो को लेकर के गैप आया है पहले के कंपैरिजन में, अदरवाइज बाकी चीज़ें इस कॉलेज की बहुत ही बेहतरीन है। 1430 बेड की हॉस्पिटल है, 26 सीट्स यानी कि पूरे स्टेट में सबसे ज़्यादा सुपर स्पेशलिटी जो डिपार्टमेंट और जो कोर्स है वो इसी कॉलेज के अंदर में है। 315 फैकल्टीज़ की स्ट्रेंथ है यहाँ पे, 89% का पासिंग परसेंटेज है। 480 से 490 के बीच में आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं cut off.
Ashram medical college Eluru 142 seats हैं यहाँ पे पीजी की। यहाँ पे अभी सुपर स्पेशलिटी प्रोग्राम स्टार्ट नहीं किया गया है। 1150 बेड की टीचिंग हॉस्पिटल है, 1262 का डेली एवरेज पेशेंट फ्लो है, 335 फैकल्टी स्ट्रेंथ है, 86% का पासिंग परसेंटेज है। 460 से 470 के बीच में आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जीएसएल राजमुंद्री में 116 पीजी सीट्स हैं और सुपर स्पेशलिटी प्रोग्राम भी यहाँ पे रन किया जा रहा है। 5 सीट्स हैं यहाँ पे। 1140 बेड, 1140 बेड की टीचिंग हॉस्पिटल है, 1710 यानी कि बहुत अच्छा पेशेंट फ्लो है इस कॉलेज के अंदर में। 311 का फैकल्टी स्ट्रेंथ है, 83% का पासिंग परसेंटेज है। 440 से 450 के बीच में आप कट ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस कॉलेज में। Apollo institute of medical science Chittoor, जो कि बहुत फास्टेस्ट ग्रोइंग कॉलेज है स्टेट के अंदर में, एक गवर्नमेंट रन हॉस्पिटल को टेक ओवर करके ये कॉलेज आज के डेट में बहुत ज़्यादा उभर करके सामने आया है। 40 पीजी की सीट्स भी यहाँ पे आ चुकी हैं। अभी सुपर स्पेशलिटी प्रोग्राम का परमिशन इनको नहीं मिला है। 850 बेड की हॉस्पिटल है, 1117 का एवरेज पेशेंट फ्लो है, 279 फैकल्टी जो कि ग्रेजुअली ये बढ़ाते जा रहे हैं, इनकी रिक्रूटमेंट चल रही है। 86% का पासिंग परसेंटेज इस समय देखा गया है। 430 से 440 के बीच में आप इस कॉलेज में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कट ऑफ को। तो ओवरऑल आंध्र प्रदेश में कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं, आप कोशिश करिए अच्छे तरीके से चॉइस फिलिंग करिए। अगर आप किसी राउंड को स्किप करना चाहते हैं, अगले राउंड में जाना चाहते हैं, तो बेहतर है कि आप चॉइस फिलिंग या तो सेलेक्टिव करिए, लिमिटेड करिए, या फिर ना भी करके आप अगले राउंड में जा सकते हैं। अब ये लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट है जो कि आपको अभी रिक्वायर्ड होगा at the time of application, जिसमें NEET score card, tenth marksheet, Aadhaar card, twelfth marksheet, caste certificate अगर एप्लीकेबल हो, मुस्लिम माइनॉरिटी सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल हो, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल और photograph, bank guarantee, allotment letter, eligibility certificate, migration, TC, application print out, NEET admit card, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको रिपोर्टिंग के टाइम पे देना है। इस समय आपको एप्लीकेशन के टाइम पे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। बैंक गारंटी के लिए आप कॉलेज से परमिशन मांग सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं एक एप्लीकेशन दे करके, जहाँ पे आपको 10 टू 15 डेज़ का टाइम दिया जाएगा। तो आप अगर आंध्र प्रदेश में अप्लाई कर रहे हैं तो आप अभी से अपने बैंक में जा करके बैंक गारंटी की फॉर्मेलिटीज़ के लिए आप बातचीत करके रखें, ताकि बाद में आप टाइम को सेव कर सकें और कम से कम समय में आपको बैंक गारंटी मुहैया किया जाए। अभी रिपोर्टिंग एंड अपग्रेडेशन का जो स्टेप है वो देख लीजिए। सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है अपने अलॉटमेंट लेटर को, डीडी आप प्रिपेयर करिए या फिर आरटीजीएस भी कर सकते हैं। कॉलेज में डायरेक्टली रिपोर्ट करना है, यहाँ पे किसी तरह का कोई नोडल सेंटर नहीं है। विलिंगनेस आप वहाँ पे डाल सकते हैं अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं। एक दिन का सारा प्रोसेस है जहाँ पे आप कॉलेज में हर तरह के प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये सेशन पसंद आया है। अगर आप हमारे साथ में Paid Counseling के द्वारा जुड़ना चाहते हैं तो seven six seven eight six seven six double zero one पे आप कांटेक्ट करिए। हमारी टीम आपको मैक्सिमम सपोर्ट करेगी, इंश्योर करेगी कि आपको अच्छे से अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन मिले। अगर आपको हमारा ये सेशन पसंद आया है आंध्र प्रदेश की Counseling Process को लेकर के, तो हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंचे और आप सभी को काउंसलिंग में हम आगे मदद करते रहेंगे। इसी तरीके से और भी अच्छे अच्छे वीडियोस हम लेकर के आएंगे। मिलते हैं आपके साथ में अगले वीडियो के साथ में बहुत जल्द। Thank you for watching this video.
Say hello to GMU, the one-stop shop for all your admission needs. We introduce you to the finest universities and help find the best fit based on your profile. We help with applications and assist with documentation, visas, and even accommodation. With over a decade's worth of experience, 40 university partners in 10 countries worldwide, and more than 5,000 satisfied students, GMU does it all. Fix a meeting with us today.